हाँ जी मित्रों, सो सर अब हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं? Now we are going to begin with a very cute essay, cute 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 I think is the right word, a very cute essay, छोटा सा प्यारा सा ऐसे। एंड, uh, ये जो स्टैंडर्ड में हम चीज़ें सीखेंगे ये कई सारे टॉपिक्स में भी आपके इंटर रिलेट होंगी, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है एग्जाम के लिए। ठीक है सर, इस ऐसे का नाम क्या है सर? एसे 210। ये किसकी बात करेगा सर? ये बात करेगा एग्रीइंग। एग्रीइंग क्या sir? Agreeing the terms of audit engagement. Hmm, agreeing the terms of audit engagement. अब एक बात बताओ, जब मैं एज अ ऑडिटर क्लाइंट को एक्सेप्ट कर लेता हूं कि भाई मुझे क्लाइंट के साथ काम करना है, कहीं ना कहीं मेरे को लगता है क्लाइंट का audit एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, तो क्या हमारा एग्रीमेंट होना चाहिए? क्या मेरा और क्लाइंट का एग्रीमेंट होना चाहिए? Answer is yes. आप भी मुझे एक बात बताओ, कई बार आपके घर में जो एसी वगैरह रहेगा, ठीक है, या कोई भी और चीज रहती है, इनका क्या रहता है ना, इनका सर्विस एग्रीमेंट होता है। हाँ सर, सर्विस एग्रीमेंट होता है। तो जो सर्विस एग्रीमेंट होता है वो क्यों होता है सर? एग्रीमेंट होता है इसी इस वजह से होता है क्योंकि उसमें ना सारी चीजें लिखी होनी चाहिए कि जो एसी वाला है ये साल में कम से कम दो बार सर्विस करके जाएगा, ठीक है, बात तो सही है। तो एग्रीमेंट में एक बार चीजें लिख देने से ना एम्बिग्यूइटी नहीं रहती। एक बार चीजें रिटर्न में आती है तो एम्बिग्यूइटी नहीं होती, सामने वाला मुकर नहीं सकता। फॉर एग्जाम्पल मैनेजमेंट को ही ले लो, अगर मैनेजमेंट एग्रीमेंट में मान लेगा कि भाई मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने की, तो कल को वो ये नहीं कह सकते यार मैंने, मैंने नहीं भी बनाया तो भी चलेगा। नहीं, तुमने कहा था तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना की, तो चुपचाप बनाओ। इवन एज अ ऑडिटर आपने मान लिया आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ओपिनियन देने की, तो वो बातें होंगी। तो एग्रीमेंट में एक बार राइट लिखने से एक श्योरिटी मिल जाती है। तो ये जो स्टैंडर्ड है ये क्या कहता है कि जब भी आप अपना audit एक्सेप्ट और कंटिन्यू करोगे, whenever as a auditor you want to accept और कंटिन्यू, सर एक्सेप्ट कब? जब आप फर्स्ट टाइम audit एक्सेप्ट कर रहे हो। कंटिन्यू का क्या मतलब है? यानी आप पहले भी कर सक, कर चुके हो audit, यानी ऐसा कह दूं मैं लास्ट ईयर भी आप ऑडिटर थे, हाँ सर। तो अगर फर्स्ट टाइम audit है तो एक्सेप्ट, लास्ट ईयर भी ऑडिटर थे तो कंटिन्यू। ये कहता है accept and continue an audit only and only, सारे बच्चे मेरे साथ ये बात लिखेंगे, ओनली एंड ओनली सर कब? When the basis is agreed, when the basis upon which it's performed has been agreed. अब कई बच्चों के मन में सवाल, सर क्या ये मैं यहां ले लूं, तुमको थोड़ा और अच्छे समझ आ जाएगा। आ, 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 आ। Only when the basis upon which it has to be performed has been agreed.
ओनली का लीडर यार, ठीक है। अब सवाल आता है सर ये बेसिस क्या है? ये जो आपने हमको बेसिस वाली बात बताई, ये बेसिस होता क्या है ये भी बता दो। बेसिस में आती है दो चीजें सर, क्या? एक आता है प्री कंडीशंस ऑफ audit. पहली चीज है ये कहता है कुछ प्री कंडीशंस हैं, ये होनी चाहिए, प्री कंडीशंस ऑफ audit, ठीक है सर। दूसरी चीज क्या है, there should be a common understanding. Hmm, there should be a common understanding. मुझे बताओ कॉमन अंडरस्टैंडिंग किसके बीच में होगी sir? Common understanding between the management और टीसीडब्ल्यूजी एंड द ऑडिटर, यही तो पार्टीज हैं, इन्हीं के बीच में सर क्या होनी चाहिए? कॉमन अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। अब आपके मन में एक और सवाल आया, मैंने कहा क्या सर प्री कंडीशंस क्या होती हैं? कहीं ना कहीं ये जो प्री कंडीशंस आप बोल रहे हो, ये प्री कंडीशंस क्या होती हैं, इनको आप मान लो ऑडिटर की शर्तें हैं। ये कहीं ना कहीं शर्तें हैं, अगर आप इन शर्तों को पूरा करोगे तो ही हम audit एक्सेप्ट करेंगे, तो ही हम audit एक्सेप्ट करेंगे। तो सारे बच्चे बताओ ऑडिटर की शर्त क्या होगी, ऑडिटर की शर्त क्या होगी? और प्री का मतलब क्या होता है सर? प्री का मतलब होता है पहले। तो audit से पहले क्या रेडी होना चाहिए? Please tell me in the chat box, what do you think should be ready before the audit? Pre condition, pre मतलब पहले, तो audit से पहले क्या रेडी होना चाहिए बता दो। audit फीस, कर दी ना बात, कर दी ना बात, audit फीस, audit किया नहीं, फीस चाहिए तुमको पहले, हैं? Financial statement, very very good. Financial statement के भी पहले जाओ। अब जब तुम audit से पहले फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे आ गए हो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट से पहले क्या होना चाहिए अब बता दो मुझे। फाइनेंशियल स्टेटमेंट से पहले क्या रेडी होना चाहिए जिसके बिना फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन ही नहीं सकते, बताना जरा। वेरी गुड, अजीम ने एकदम सही जवाब बताया, और भी मैं वेट कर रहा हूं बाकी बच्चे भी बताए। अर्शिया ने भी बिल्कुल सही बताया सर, एफआरएफ। कहीं ना कहीं audit से पहले फाइनेंशियल स्टेटमेंट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट से पहले एफआरएफ। जो आपका एफआरएफ है, जो आपका एफआरएफ है, that FRF should be acceptable. तो एज अ ऑडिटर आप ये देखोगे एफआरएफ इज एक्सेप्टेबल और नॉट। अब सर ये एक्सेप्टेबिलिटी ऑफ एफआरएफ कैसे पता चलती है? मैंने कहा चार फैक्टर से। चार फैक्टर से आपको ये पता चलती है। पहला फैक्टर क्या है? नेचर।
ओ, अब नेचर किसकी ध्यान से समझना। सर नेचर किस किस की देखनी है? नेचर आपने दो चीजों की देखनी है, एक तो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की, दूसरा आपने देखनी है nature of the entity. Sir financial statements की नेचर का क्या मतलब है? मैंने कहा दो तरीके के फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं, एक होते हैं आपके complete set of financial statement. Complete set of financial statement में क्या आएगा सर? पूरा balance sheet, PNL, cash flow statement, notes to accounts, everything will be covered. दूसरे कौन से होते हैं सर? दूसरा ऑप्शन होता है इसमें आपके पास सिंगल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। मैंने आपको बताया नहीं, एक बार आप चैट बॉक्स में मुझे खुद बता दो, what do you think would be meant by single financial statement? एक हो गए कंप्लीट सेट, एक हो गया सिंगल। सिंगल का क्या मतलब होगा सर? क्या इसका यह मतलब है सिर्फ बैलेंस शीट? हाँ। सिर्फ पीएनएल? हाँ। सिर्फ कैश फ्लो? हाँ, बिल्कुल सही बोल रहे हो। एंड ये जो सिंगल फाइनेंशियल स्टेटमेंट है इसी के बारे में we will be covering in detail in your SA 805। SA 805 में हम इन्हीं चीजों को कवर करेंगे, यानी सिर्फ एक कैश फ्लो का audit हो रहा है, सिर्फ एक पीएनएल का audit हो रहा है, सिर्फ एक बैलेंस शीट का audit हो रहा है। तो अगर एक सिंगल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का audit हो रहा है तो कैसे होगा, उसकी बात हम वहां करेंगे। समझ गए सर? अब सर ये एंटिटी से कैसे फर्क पड़ेगा? एंटिटी से कैसे फर्क पड़ेगा? तो दो तरीके की एंटिटी होती है, एक होती है प्रॉफिट ओरिएंटेड, एक होती है नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। मुझे बताओ दोनों के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है डिफरेंट नहीं लगते? जो प्रॉफिट ओरिएंटेड एंटिटी है वो क्या बनाती है? पीएनएल बनाती है, बैलेंस शीट बनाती है। और जो एनपीओ होती थी वो बचपन में तुम क्या बनाते थे? रिसीट्स एंड पेमेंट्स अकाउंट। उसके बाद बैलेंस शीट बनती थी, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनता था। तो डोंट यू थिंक कि जो आपकी एंटिटी है, जो आपकी एंटिटी है उससे भी फर्क पड़ता है? हाँ सर, उससे भी फर्क पड़ता है। उसके बाद सर नेचर के अलावा हमारे पास और कौन सा पॉइंट आता है? मैंने कहा नेचर के अलावा आपके पास पॉइंट आता है पर्पस का। ये पर्पस वाली बात मैंने आपसे थोड़ी ही देर पहले एसए 200 में करी थी। ये एसए 200 में याद है मैंने दो फाइनेंशियल बताए थे, एक बताया था जो सब यूजर्स के लिए अवेलेबल है, एक बताया था जो हम एसए 800 में पढ़ेंगे। बताना वो कौन से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स थे? दो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जिनकी बात की थी, one which is common for all. ये कॉमन फॉर ऑल वाले कौन से थे? General purpose financial statement. Very good. हमने कहीं ना कहीं यहां किसकी बात की थी? जनरल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट यानी जीपीएफएस। और जो हम किसी स्पेसिफिक यूजर के लिए बनाते हैं जो हम किसी स्पेसिफिक यूजर के लिए बनाते हैं, किसी स्पेशल पर्पस के लिए बनाते हैं, उसको क्या कहते हैं? SPFS, special purpose financial statement. Yes और no? Yes sir. And last में सर आपके पास एक पॉइंट और आ जाएगा, मैंने कहा क्या? लॉ और रेगुलेशन। लॉ और regulation, this is the fourth point that you need to consider. Law regulation कहां से आ गया सर? लॉ रेगुलेशन कहां से आ गया एफआरएफ की एक्सेप्टेबिलिटी में? कौन सी एंटिटी पे एएस लगेगा, कौन सी एंटिटी पे एएस लगेगा, कौन सी पे इंड एएस, कैसे पता करते हो? कौन सी एंटिटी पे एएस लगेगा, कौन सी पे इंड एएस, कैसे पता करते हो? सर लॉ रेगुलेशन बताता है। कहीं ना कहीं हमको लॉ रेगुलेशन बताता है। तो यही तो बात है कि आपका एफआरएफ एक्सेप्टेबल है या नहीं, इन चार बातों पे डिपेंड करेगा। सारे बच्चे फटाफट मुझे चारों बातें अभी रिकॉल करा दो, मजा आ जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, यही चीज आगे जाके बार-बार यूज होगी। जब मैं बोलूंगा एफआरएफ एक्सेप्टेबल है या नहीं, तो कैसे पता करोगे? बड़ा सिंपल है, nature, purpose, law regulation. Nature, purpose, law regulation. Nature किसका? एंटिटी का, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का। फाइनेंशियल स्टेटमेंट का नेचर क्या है? पूरे हैं या सिंगल है। एंटिटी का नेचर क्या है? प्रॉफिट वाली है, नॉन फॉर प्रॉफिट है। पर्पस का क्या मतलब है? किस पर्पस के लिए? जनरल पर्पस के लिए, स्पेशल पर्पस के लिए। एंड लास्ट में आ जाता है law regulation, AS, Ind AS, companies act. ये सब चीजों को ध्यान में रख के आप काम करते हैं। Is this point clear to all of you? Yes और नो? Yes sir. तो पहली चीज जो आपने देखनी है प्री कंडीशन में वो क्या है सर? प्री कंडीशन में हमने सबसे पहली चीज सीखी क्या? एफआरएफ शुड बी एक्सेप्टेबल। कहीं ना कहीं जो हमारा एफआरएफ है वो एक्सेप्टेबल होना चाहिए। दूसरी चीज क्या है सर? दूसरी चीज प्री कंडीशन में जो आ जाती है वो आपको ध्यान रखनी है, वो क्या है? There should be a agreement. Oh sir, agreement जिसमें आपने एग्रीमेंट किसके साथ करना है as auditor? With the management. ठीक है सर। अब इस एग्रीमेंट में क्या है कि मैनेजमेंट एक्नॉलेज करती है और अंडरस्टैंड करती है। सर वो क्या एक्नॉलेज और अंडरस्टैंड करती है? अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी। ओह, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली पार्ट, रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला पार्ट मैंने आपको जस्ट इससे पहले बताया था। मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रीमाइस जिसके बेसिस पे audit होता है। मुझे वो तीन पॉइंट बता दोगे तो मजा आ जाएगा। I am giving you 1 minute, think about those 3 points जो मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी में आते थे। यानी अगर वो मैनेजमेंट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं करेगी ना तो हम audit कर ही नहीं सकते। बता दो तीन बातें क्या बताई थी।
अरे आऊ तो तब होगा ना जब कुछ रेडी होगा, कुछ रेडी होगा तभी तो ऑडिटर को आऊ मिलेगा। अरे आऊ, अरे यार आऊ तो ठीक है, वो ऑडिटर को मिलेगा, बट कुछ रेडी भी तो होना चाहिए। Very good Pulkit, very good Krishnan Rama, एकदम सही बात का जवाब दिया आपने। सबसे पहले सर क्या होगा? सबसे पहले होना चाहिए PPFS एज पर AFRF, यानी preparation presentation of financial statement as per applicable FRF। अब इसमें कहीं ना कहीं मटेरियल मिसस्टेटमेंट ना हो, अब इसमें कहीं ना कहीं मटेरियल मिसस्टेटमेंट ना हो, तो इसके लिए क्या करते थे? Dim of IC. Dim of IC, design, implement, maintain the internal controls. Yes और नो? Yes sir. एक बार सबके लिए तालियां हो जाए यार, कितने सारे बच्चों ने सही जवाब दिया। अब जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनके तैयार, अब जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनके तैयार, तो ऑडिटर को क्या चाहिए? Provide the auditor, provide the auditor sir, provide the auditor with AU. ये आऊ का क्या मतलब था? All information. ए का मतलब था एडिशनल इंफॉर्मेशन, एंड यू का मतलब था unrestricted access, unrestricted access within the entity. Entity के अंदर आपको ये तीनों चीजें मिल जानी चाहिए। एवरीवन राइट टिल हेयर, और एक बार चैट बॉक्स पे लिखो डन। अभी तक जितना किया मैं एक बार आपको गो थ्रू कराता हूं। यहां तक सारे बच्चे फटाफट लिख के मुझे चैट बॉक्स पे डन भेजो अभी। कम ऑन, ऑसम, बहुत बढ़िया। अभी तक मास्टर जी ने क्या सिखाया? मैंने कहा कुछ नहीं सिखाया, ठीक है, एकदम नॉर्मल नॉर्मल बातें कर रहे हैं। सबसे पहले आता है सर ऐसे 210, ये किसकी बात करता है? Agreeing the terms of audit engagement, यानी हम एग्रीमेंट करेंगे। अब ये एग्रीमेंट कब करेंगे? जब बेसिस होगा। अगर बेसिस नहीं है तो एग्रीमेंट करने का कोई स्कोप ही नहीं है। अब बेसिस का क्या मतलब था? दो चीजें होनी चाहिए सर, क्या? एक तो प्री कंडीशन, एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग। अगर कॉमन अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो मैं बताऊं ना, audit तो छोड़ दो, audit तो छोड़ दो, लाइफ में कोई भी चीज नहीं हो पाती। तो कॉमन अंडरस्टैंडिंग तो दो पार्टीज में होना जरूरी है, तभी भाई चीजें आगे बढ़ पाती है। आई होप आप समझ गए, ठीक है सर। तो कॉमन अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ कुछ प्री कंडीशन है, शर्तें हैं। सबसे पहले सर क्या आएगा? audit से पहले क्या आता है? Financial statement. फाइनेंशियल स्टेटमेंट से पहले एफआरएफ, यानी एफआरएफ शुड बी एक्सेप्टेबल। तो प्री से हमेशा ध्यान रखना, एफआरएफ की बात हो रही है, एफआरएफ इज एक्सेप्टेबल।
अब ये जो एफआरएफ की एक्सेप्टेबिलिटी है, इसमें चार चीजें आएंगी। सर क्या? सबसे पहले आएगी nature, purpose, law regulation. Come on, nature, purpose, law regulation. एक और बार, nature, purpose, law regulation. Nature में क्या आता है? Nature of the entity, nature of the financial statement. Purpose मतलब general purpose, special purpose. Law regulation मतलब जैसा वो कहेगा वैसा मान लेंगे। ठीक है सर। इसके बाद हमने कहा एग्रीमेंट करेंगे मैनेजमेंट के साथ कि वो जानती है, और जानती तो है ही, ठीक है सर, समझती तो है ही, साथ ही साथ मानती भी है, एक्नॉलेज भी करती है। तो मैंने कहा जानती है, मानती है, क्या? अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बस हम थोड़ी देर पहले पढ़ के ही आए थे, पहले फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएगी, इसमें मटीरियल मिसस्टेटमेंट ना हो इसके लिए डिमोफाइसी करना जरूरी है। बताओ डिमोफाइसी क्या था? Design, implement, maintain the internal control. And जब ऑडिटर आए तो इसको क्या चाहिए? आओ आओ का क्या मतलब है? All information, additional information, unrestricted access. सारे बच्चे जल्दी से एक बार चैट बॉक्स में लिख दो डन डना डन डन, अगर यहां तक सारी बातें क्लियर है। If everything is clear till here, quickly type in the chat box done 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 done, then I will take you to the next topic. बता दो जी। ऑसम। अब आप सबका सवाल, एग्रीमेंट में आएगा क्या? एग्रीमेंट में आएगा क्या? तो एग्रीमेंट में क्या आएगा, इससे पहले मेरा आप सबसे सवाल, audit क्या है? What is audit? Management ने ऑडिटर को अपॉइंट किया, तो audit है क्या? Sir audit is, uh, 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 audit is reasonable assurance on the financial statements free from material misstatement. Definition नहीं पूछ रहा, डेफिनेशन नहीं पूछ रहा कि audit is examination of financial information, नहीं, audit क्या है ये बताओ थोड़ा और, और, और ऊपर से देखो, ऊपर से देखो, तुम अभी बहुत नीचे से देख रहे हो, ऊपर से देखो, बड़ी पिक्चर देखो, audit क्या है? Sir audit, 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 audit एक सब्जेक्ट है CA final का, नहीं, अपने हिसाब से मत देखो, लॉजिकली सोचो audit क्या है? Audit एक सर्विस है। ओ, audit एक सर्विस है। तो ये जो एग्रीमेंट है ये क्या है सर? ये एक सर्विस एग्रीमेंट है। और जैसे एक सर्विस एग्रीमेंट बनता है वैसे ये एग्रीमेंट बनेगा। यानी आपका जो एंगेजमेंट लेटर है, कई लोग इसको एंगेजमेंट लेटर भी बोलते हैं, कई लोग इसको एंगेजमेंट लेटर भी बोलते हैं, एग्रीमेंट भी बोलते हैं। तो एग्रीमेंट में क्या आएगा सर? जो सर्विस प्रोवाइडर है वो क्या सर्विसेज देगा। यानी क्या मैं बोलूं, जो पहली चीज एक सर्विस एग्रीमेंट में आती है वो क्या है? Objective and scope of service. Objective and scope of service कि एज अ ऑडिटर आपने क्या-क्या सर्विसेज देनी है, ठीक है, ये सारी चीजें इसका पार्ट बन जाएंगी, ठीक है सर। इसके अलावा क्या आएगा सर? दो पार्टीज हैं, एक है ऑडिटर, एक है मैनेजमेंट। एक है ऑडिटर, एक है मैनेजमेंट, तो दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी आएंगी। तो मैंने कहा अगली चीज क्या आएगी? अगली चीज आएगी सर रिस्पॉन्सिबिलिटी।
ओ, अब रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी सर? दोनों की, दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी। एक आएगा मैनेजमेंट, एक आएगा ऑडिटर, दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी चाहिए। ठीक है सर। अब एक बात और बता दो, डोंट यू फील जो एप्लीकेबल एफआरएफ है वो भी इसमें लिखा होना चाहिए कि कहीं ना कहीं कौन से एफआरएफ के हिसाब से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेंगे, कौन से एफआरएफ को कंसीडर करके हम audit करेंगे, वो एफआरएफ भी लिखा होना चाहिए। हाँ सर। तो जो मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने की, इसी से आप एक पॉइंट और इंटरलिंक करके चलो सर। कौन सा पॉइंट इंटरलिंक करके चले? एप्लीकेबल एफआरएफ। जो आपका, जो आपका एप्लीकेबल एफआरएफ है वो भी इसका पार्ट बन जाएगा। यस और नो? यस सर। अब मुझे एक बात बताओ, मैनेजमेंट जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बना रही है, मैनेजमेंट जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रही है वो तो एज पर एप्लीकेबल एफआरएफ बना रही है। ऑडिटर की रिपोर्ट भी एफआरएफ के हिसाब से होती है क्या? ऑडिटर की रिपोर्ट भी एफआरएफ के हिसाब से होती है क्या? नहीं सर, हमारी जो audit रिपोर्ट होती है वो एफआरएफ के हिसाब से नहीं होती, स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग के हिसाब से होती है। तो आप भी अपना फॉर्म एंड कंटेंट की बात करोगे, आप भी अपने फॉर्म एंड कंटेंट की बात करोगे, form and content of audit report, आप भी अपने form and content of audit report की बात करोगे। तो बस आपने ये पांच बातें ध्यान रखनी है सर। सबसे पहले एक सर्विस एग्रीमेंट में क्या आता है? Objective and scope of the service. यहां सर्विस की जगह बस वर्ड क्या यूज हो जाएगा? audit यूज हो जाएगा। ठीक है सर। रिस्पॉन्सिबिलिटी दोनों पार्टीज की, मैनेजमेंट की भी, ऑडिटर की भी। मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी से क्या कनेक्ट किया? एएफआरएफ। ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी से क्या कनेक्ट किया? Form and content of audit report. अच्छा एक बात बताना, कई बार आपकी audit रिपोर्ट में आपने ना कुछ चीजें सुनी होंगी। क्या सुना है सर हमने, बता दो जल्दी से। कई बार आपने सुना होगा इसमें कुछ कैम करके इंक्लूड होता है, की audit मैटर्स। हाँ, की audit मैटर तो सुना था सर इंटर में। कई बार आपने सुना होगा ईओएम या ओम पैरा भी ऐड होता है, एम्फेसिस ऑफ मैटर और अदर मैटर पैरा। हाँ सर ये भी होता है। कई बार आपने सुना होगा कि कई बार रिपोर्ट को मॉडिफाई भी करना पड़ जाता है। हाँ सर, मॉडिफाई भी करना पड़ जाता है। तो ये जो आपकी audit रिपोर्ट में ये सब चीजें हो सकती हैं, क्या ये बात भी आपको मैनेजमेंट को पहले से बता देनी नहीं चाहिए? क्या आपको मैनेजमेंट को कई बार ये बातें बतानी देनी चाहिए कि जरूरत पड़ी तो ये सब भी होगा? हाँ सर। तो सिर्फ फॉर्म और कंटेंट काफी नहीं है, सिर्फ फॉर्म और कंटेंट काफी नहीं है। आप ये भी लिखोगे there can be circumstances, There can be circumstances that can affect the form और content of the audit report, जो कहीं ना कहीं form and content of audit report को अफेक्ट कर सकते हैं। ये सर्कमस्टेंसेस कौन से हैं? इन्हीं सर्कमस्टेंसेस की बात हो रही है, इन्हीं सर्कमस्टेंसेस की बात हो रही है। They can affect the form and content of audit report. ठीक है, तो ये पांच बातें बस आपने ध्यान में रख के चलनी है। Quickly giving you 1 minute, ठीक है, 1 मिनट मैं आपको दे रहा हूं। सर क्या करना है, 1 मिनट के अंदर अंदर जो आपका प्री कंडीशन है, ठीक है सर, 1 मिनट कम हो जाएगा मेरे को लगता है, चलो 2 मिनट दिए, तुम भी क्या याद रखोगे, 2 मिनट दिए, 2 टॉपिक दे रहा हूं सर, क्या क्या, एक तो प्री कंडीशन, शर्तें वाला टॉपिक बड़ा इजी है, एंड दूसरा एग्रीमेंट में क्या 5 चीजें आएंगी, ये अभी आप मेरे को रिकॉल करके बताओगे और चैट बॉक्स पे लिखोगे डन डना done done. Your time starts now, शुरू हो जाओ, देखते हैं कौन सा बच्चा फर्स्ट आता है। चलो, 1 more minute to go, do it properly. Very good Ayush, Harsh, Himanshu, Vrinda, Kanjibai, शाबाश।
बहुत बढ़िया, शानदार। तो दो मोटे टॉपिक जो इस ऐसे के होते हैं जो आईसीएआई को बहुत पसंद है, आपने एकदम शानदार तरीके से कर लिए। अब मेरा आप सबसे सवाल, सर सवाल क्या, अगर प्री कंडीशंस प्रेजेंट ही ना हो, अगर प्री कंडीशंस प्रेजेंट ही ना हो तो क्या आप audit एक्सेप्ट करोगे? यानी अगर आपकी शर्तें नहीं मानी जा रही, do you think you will accept the audit? The answer is no. So एक बात और लिख के चलना नोट्स में सर, क्या, if the pre conditions are not present, question लिखो यहां पे, what if, what if the preconditions are not present, what if the preconditions are not present, तो सर क्या करेंगे? कुछ नहीं करेंगे, audit एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे। Don't accept the audit. आप इस केस में audit एक्सेप्ट नहीं करेंगे। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। अब आ जाओ मेरे साथ, मैं आपको थोड़ा सा प्यारा सा क्यूट सा रिवीजन कराने वाला हूं सर, किसका? एस ए सेवन जीरो फाइव का, that you have covered in inter. मैं इसका एक प्यारा सा क्यूट सा रिवीजन कराऊंगा, ध्यान से समझना। ये किसकी बात करता है सर? मॉडिफिकेशन ऑफ ओपिनियन। कैसे आप अपना audit ओपिनियन मॉडिफाई करते हो उसका हम एक रिवीजन करने वाले हैं, ध्यान से समझना। मान लो there is a misstatement in the financial statement, मान लो there is a misstatement in the financial statements, तो आप कौन सा ओपिनियन दोगे बताना जरा। मान लो there is a misstatement in the financial statement, तो आप कौन सा ओपिनियन दोगे? सर सोनाक्षी सिन्हा ने कहा था, सोनाक्षी सिन्हा ने कहा था मिसस्टेटमेंट से नहीं, मटीरियल मिसस्टेटमेंट से फर्क पड़ता है। तो ऐसा नहीं होगा दस पंद्रह बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे सौ, इतनी छोटी छोटी गलतियों से हमको फर्क नहीं पड़ता, हमें मटीरियल मिसस्टेटमेंट से फर्क पड़ता है। तो अगर मिसस्टेटमेंट है और मटीरियल मिसस्टेटमेंट नहीं तो भी हम क्या देंगे सर? तो भी हम अनमॉडिफाइड ओपिनियन देंगे। ओ, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है नलायको, सबने लिख दिया मॉडिफाइड क्वालिफाइड। हेलो आईसीएआई, यार मानना तो पड़ेगा आपको, जो आपने दरवाजे खोले सारे के सारे नलायक भाग के तो आए हैं, सारे के सारे नलायक भाग के तो आए हैं CA final में, मजा तो आ गया है। नहीं मतलब ऐसे इनको पहले से आ रहा होता तो फिर तो फायदा ही क्या होता ना क्लास का। अच्छा है नहीं आता तो मेरे को सिखाने में मजा आ रहा है। नहीं नहीं कोई बात नहीं, दरवाजे खुले रखो, आन दो आन दो, देख लेंगे। एक से बढ़कर एक, तुमको ढूंढने की मुझे जरूरत ही नहीं है। सारे खुद सामने से आके बोलते कि सर डब्बा गोल है, ठीक है, अभी डब्बा गोल है। अब आ जाओ मेरे साथ, अब देखो हम बात करते हैं इसकी, ठीक है। अब आओ मेरे साथ, मजा तो इसी में है ना कि खेलें हम तुम्हारे साथ थोड़ा थोड़ा सुबह सुबह खेल, तभी थोड़ा अलर्टनेस बनी रहती है एग्जाम। अब इधर फोकस करो, आ जाओ। कह रहे आप क्लास में आईसीआई को होल्ड पे रखते हो, हाँ तो क्या काम है, ठीक है। अब इधर फोकस करो, आ जाओ इधर। अब अब इधर आओ, मजे लेंगे। अब सर सवाल उठता है, मान लो, मान लो कोई एरिया मटीरियल है, ओ मान लो कोई एरिया मटीरियल है सर, ठीक है, there is a material misstatement, ठीक है। अब ये जो मटीरियल मिसस्टेटमेंट है इसमें हम क्या करते हैं सर, इसमें हम चेक करते हैं सर क्या, या तो आपको सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस मिल गया है या आपको सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस नहीं मिला। या तो आपको सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस मिल गया है या नहीं मिला। अब कई बच्चों के मन में सवाल आता है, इधर फोकस करके चलना, मैं बनाने का टाइम दूंगा। बच्चों का सवाल सर जब एविडेंस ही नहीं मिला तो कैसे पता चला गलती है? जब एविडेंस ही नहीं पत-, मिला तो कैसे पता चला गलती है? अरे भाई जब एविडेंस नहीं है तो इसका मतलब इन्होंने यहां पे कुछ फेक ही डाल रखा है ना, ठीक है। हम ये अज्यूम करते हैं जहां पे एविडेंस नहीं है वहां पे गलती होगी ही, ठीक है। प्लस ये एरिया मटेरियल है क्योंकि इसकी अमाउंट थोड़ी ज्यादा होगी मटेरियलिटी से, ठीक है। तो अभी मैं तुमको बोल रहा हूं कि एरिया मटेरियल मिसस्टेटमेंट वाला है, तो अब आप चेक करो एविडेंस मिला या एविडेंस नहीं मिला, एकदम लॉजिकली चलेंगे, मजा आएगा, ठीक है सर। अब अगर आपको एविडेंस मिल गया, ठीक है सर, तो अब चेक करो जो इसका इंपैक्ट है वो परवेसिव है या नहीं। जो इसका इंपैक्ट है क्या वो परवेसिव है या वो परवेसिव नहीं है। अब कई बच्चों के मन में सवाल, सर ये परवेसिव होता क्या है, ये परवेसिव होता क्या है, क्या परवेसिव नहीं होता? तो मेरी बात ध्यान से समझना अभी के लिए, जस्ट फॉर द सिंप्लिसिटी मैं आपको ये बात बोल रहा हूं, डिटेल में कवर करेंगे 705 में, फिर से बोल रहा हूं, जस्ट फॉर द सिंप्लिसिटी अभी मैं एक बात बोलूंगा बट डिटेल में कवर करेंगे 705 में। अभी ये मान के चलो जो मटेरियल मिसस्टेटमेंट परवेसिव है वो पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बैंड बजाती है। क्या करती है? वो पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बैंड बजाती है। अभी आपने ये समझना है कि जो मुझे एविडेंस मिला है उससे ये पता चलता है पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की बैंड बजी हुई है। लिख लो ये बात, लिख लो ये बात। जितना कॉन्सेप्चुअली इस बात से रिलेट करोगे उतना आपको audit में शांति रहेगी। आप ये लिखो इसकी फील क्या है सर, इसकी फील है पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की, पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बैंड बजी हुई है, ठीक है। इस तरह से आपने बात को ध्यान रखना है, ठीक है। अभी ये क्या होता है डिटेल में, कैसे इसकी टेक्निकल लैंग्वेज है, that we will cover in 705। अभी के लिए बस इतना मानो पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बैंड बजी है। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। तो अब मुझे एक बात बताओ, एरिया मटेरियल भी है, परवेसिव भी है, तो क्या ये बहुत बुरी बात है? हाँ सर, ये बहुत बुरी बात है। जब बहुत बुरी बात है तो हम कौन सा ओपिनियन देते हैं? We give an adverse opinion. हम यहां पे एडवर्स ओपिनियन देते हैं। ओ, क्या ये नाम तुमको पसंद आया? हाँ सर, एडवर्स मतलब बहुत बुरा, इससे खराब तो कुछ हो ही नहीं सकता। ठीक है सर। अब इसके अलावा सर क्या होता है, इसके अलावा अगेन आपको एविडेंस नहीं मिला, तो जब एविडेंस नहीं मिला तो वापस देखो क्या इंपैक्ट परवेसिव है या नहीं। ठीक है सर। अब मान लो इंपैक्ट परवेसिव है, अब मान लो इंपैक्ट परवेसिव है, तो एक बात बताओ, एरिया मटेरियल है? हाँ सर मटेरियल है। चीज परवेसिव है, मतलब क्या मैं ऐसा बोल दूं आपको पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ही एविडेंस नहीं मिला? क्या मैं ऐसा बोल दूं जो आपको एविडेंस नहीं मिला वो पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ही एविडेंस नहीं मिला? हाँ सर। तो दिल पे हाथ रख के बोलना, जब आपके पास एविडेंस ही नहीं है क्या आप कंक्लूजन निकाल पाओगे? नहीं सर। अगर कंक्लूजन ही नहीं है तो क्या आप ओपिनियन दे पाओगे? नहीं सर। तो ओपिनियन ना देने को audit की लैंग्वेज में क्या कहते हैं? ओपिनियन ना देने को audit की लैंग्वेज में क्या कहते हैं सर? इसको कहते हैं हाथ खड़े कर देना, इसको कहते हैं हाथ खड़े कर देना, इसको बोलते हैं डिस्क्लेमर ऑफ ओपिनियन। हमने अपना ओपिनियन डिस्क्लेम कर दिया, डिस्क्लेमर ऑफ ओपिनियन। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। अब बताओ कौन सा रह गया, अब बताओ कौन सा रह गया? मेरी तो प्यारी सीनरी बनके तैयार, मेरी तो प्यारी सीनरी बनके तैयार। बस यहां पे मुझे एक छोटी सी कलाकारी करनी है, ऐसे ऐसे करना है, और मुझे बचपन की याद भी आ गई। ला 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 ला, यहां बर्ड्स बनाई, ओ हो हो, और यहां मैंने सूरज को पीला भी कर दिया। हो गया सर। अब बताओ कौन सा पार्ट रह गया? एक ही ओपिनियन रह गया, वही ओपिनियन यहां लिख दो सर। एक ओपिनियन जो रह गया उसका नाम है क्वालिफाइड ओपिनियन। क्वालिफाइड ओपिनियन क्या कहता है सर? क्वालिफाइड ओपिनियन बड़ी सिंपल सी बात कहता है। क्या कहता है? ये कहता है फर्क नहीं पड़ता, ये कहता है फर्क नहीं पड़ता तुमको एविडेंस मिला या नहीं मिला, फर्क नहीं पड़ता तुमको एविडेंस मिला या नहीं मिला, एरिया मटीरियल है ना बट परवेसिव नहीं, एरिया मटीरियल है बट परवेसिव नहीं, तो कौन सा ओपिनियन आएगा? क्वालिफाइड ओपिनियन आएगा। तो फिर इस केस में क्वालिफाइड ओपिनियन आएगा। और इन सभी को, इन सभी को, इन सभी के लिए एक कॉमन वर्ड यूज होता है, जल्दी से बता दो क्या। इन सभी के लिए एक कॉमन वर्ड यूज होता है, उसको क्या कहते हैं? Adverse qualified disclaimer. What is the common word used for all of them?
Modified, very very good. इन सब का जो कॉमन वर्ड है उसको बोलते हैं modified opinion. And modified opinion तीन तरीके के होते हैं जिसको मैं बोलता हूं प्यार से डाकू। सर डाकू का क्या मतलब है? डाकू का मतलब है disclaimer, adverse, qualified. Come on, disclaimer, adverse, qualified. एक बार तुमने ये नोटिंग कर ली, एक बार तुमने ये नोटिंग कर ली, कभी भी यहां गलती नहीं कर सकते, कभी भी यहां गलती नहीं कर सकते। Giving you 1 minute, quickly note it down, your time starts now. चलो, दिस इज एसके स्पेशल। ये एसके स्पेशल फोटो तुमको कहीं और मिलेगी ही नहीं। जल्दी से इसको नोट डाउन करो। Last 30 seconds, be fast. चले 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 चलो सर, आ जाओ मेरे साथ, आ जाओ मेरे साथ, आ जाओ मेरे साथ, आ जाओ मेरे साथ। कई सारी केस स्टडीज, कई सारी केस स्टडीज हम इसको लेके कवर करेंगे, बट कहां sir? All the case studies related to this लिख लो भले, अगर तुमको अपने दिल की ठंडक चाहिए होती है ना, कई बार ठंडक चाहिए होती है ना कि इस पे क्वेश्चंस कराओ sir. All the case studies related to this will be covered in SA 705। ठीक है, अभी हम 210 पे है ना, वी आर ऑन SA 210। तो जितनी रेलिवेंट बात थी मैंने तुमको बता दी। अब 210 पे आओ मेरे साथ, देखो क्या कहता है। फटाफट 210 पे आएंगे सारे बच्चे। ऐसे 210 किसकी बात करता है? Agreeing the terms of audit engagement. हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है सर? बड़ा सिंपल है कि audit को एक्सेप्ट करेंगे। एक्सेप्ट कब? जब ये फर्स्ट टाइम audit है, जब ये फर्स्ट टाइम audit है। कंटिन्यू करेंगे अगर ये सेकंड टाइम audit है, ठीक है। एक्सेप्ट और continue only when the basis is agreed. जिस बेसिस पे आपने इसको परफॉर्म करना है ये आपने एग्री कर लिया। अब बेसिस में दो चीजें आती थी सर, क्या? प्री कंडीशन और कॉमन अंडरस्टैंडिंग। प्री कंडीशन क्या होती है? तो मैंने कहा प्री कंडीशन हमेशा ऐसे याद रखना, audit से पहले क्या आता है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट से पहले एफआरएफ। तो प्री का मतलब है एफआरएफ।
सबसे पहले एफआरएफ एक्सेप्टेबल होना चाहिए। अब इसके फैक्टर्स क्या थे वो भी आ जाओ, हाथों हाथ लगे हाथों डिस्कस कर ही लेते हैं। फैक्टर्स बड़े सिंपल थे, दो थे पॉइंट नेचर के, पर्पस, लॉ रेगुलेशन। नेचर वाले पॉइंट क्या थे? Nature of the entity, nature of the financial statement. Purpose का मतलब था कहीं ना कहीं जनरल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो कॉमन फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन नीड्स को मीट करते हैं। स्पेशल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट मतलब जो स्पेसिफिक यूजर्स के लिए हैं। लॉ रेगुलेशन यानी जो लॉ रेगुलेशन कहेगा वैसा कर सकते हैं। तो ये फैक्टर हमको समझ में आते हैं, ठीक है सर। अब इसके अलावा हमको कौन सी बात समझनी थी? मैनेजमेंट के साथ एग्रीमेंट, ये तो हमको आता ही है। PPFS as per applicable FRF, oh dim of IC so that the financial statements are free from material misstatement. And then when the auditor comes, then when the auditor comes, provide with आओ। तो ऐसे बड़ी-बड़ी बातों को देख के घबरा मत जाना, ऐसे बड़े-बड़े लैंग्वेजेस को देख के घबरा मत जाना। फील बड़ी सिंपल है, पॉइंट्स बड़े सिंपल है, बस आपने फ्लो के साथ आगे बढ़ते जाना है, ठीक है सर। अगर प्री कंडीशंस प्रेजेंट नहीं है तो मैटर को मैनेजमेंट से डिस्कस करो और audit एक्सेप्ट मत करना, और फिर audit एक्सेप्ट मत करना, ठीक है सर। सर एक बात और बताओ, अभी तो हमने audit एक्सेप्ट किया ही नहीं, अभी तो हमने audit एक्सेप्ट किया ही नहीं और मैनेजमेंट अपने रंग दिखा रहा है। मैनेजमेंट कह रहा है हम आपके स्कोप पे लिमिटेशन लगाएंगे। एक तो ये लिमिटेशन ऑन स्कोप क्या होता है? What do you mean by limitation on scope sir? Limitation on scope का मतलब है वो हमको सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस नहीं देंगे। तो देखो क्या कहता है, अगर मैनेजमेंट और टीसीडब्ल्यूजी आपको एविडेंस नहीं देता एंड आपको लगता है इसकी वजह से आप अपना ओपिनियन डिस्क्लेम कर दोगे, तो क्या मैं बोल दूं डिस्क्लेम कर देंगे मतलब इसका इंपैक्ट मटेरियल भी है और परवेसिव भी, इसका इंपैक्ट मटेरियल भी है और परवेसिव भी। और जब आपने एंड में ओपिनियन देना ही नहीं है, जब आपने एंड में ओपिनियन देना ही नहीं है, तो क्या आपको ऐसा audit एक्सेप्ट करना चाहिए? दिल से आवाज आए तो बोलना, दिल से आवाज आए तो बोलना, मैनेजमेंट आपको एविडेंस नहीं लेने दे रहा और उसका इंपैक्ट ऐसा है कि आप, आप आखिरी में अपना ओपिनियन डिस्क्लेम ही कर दोगे, यानी इंपैक्ट मटेरियल भी है और परवेसिव भी, तो क्या आपको audit एक्सेप्ट करना चाहिए क्या? बोलो मुझे, क्या हम इतने वेले हैं कि टाइम वेस्ट करके आ जाएंगे क्लाइंट पे? Should you accept the audit, yes और नो? सर नहीं करना चाहिए। कहीं ना कहीं we should not accept such audit. ऐसे audit को एक्सेप्ट मत कर लेना गलती से भी, unless required by law regulation. ये लोग ऐसा लिख देते हैं बट इसका कोई रेलिवेंस नहीं है। इंडिया में कोई लॉ रेगुलेशन नहीं है जो कहेगा audit एक्सेप्ट करना ही करना पड़ेगा, ऐसा कोई लॉ नहीं है, ठीक है। But still they write unless required by law regulation, तो ये बात आपने ध्यान रखनी है।
अब सवाल आता है सर हमारे एग्रीमेंट में क्या-क्या आता है, हमारे audit एग्रीमेंट में क्या-क्या आता है? तो, तो बड़ा सिंपल है, audit क्या है? सवाल मेरा आपसे, audit क्या है सर? सर्विस है, तो सर्विस में हमेशा ऑब्जेक्टिव एंड स्कोप आता है, ठीक है सर। उसके बाद हमारे दोनों लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी, ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी, मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी। ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी, मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी को किससे कनेक्ट किया था? एफआरएफ से। मैनेजमेंट का काम है एफआरएफ के हिसाब से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना, तो इसके लिए एप्लीकेबल एफआरएफ आ गया। ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी को किससे कनेक्ट किया था? Form and content of report, यानी the expected form and content of report plus कुछ ऐसे सर्कमस्टेंसेस रहेंगे, कुछ ऐसे सर्कमस्टेंसेस रहेंगे वेयर द रिपोर्ट may differ from the expected form and content. Is this point clear to all of you? Yes sir. अब सर मेरा आप सबसे सवाल, इधर देखो ना, मैं लास्ट ईयर audit करने आया था, मैं लास्ट ईयर audit करने आया था, this year also I am here, this year also I am here. क्या मुझे एक नया एंगेजमेंट लेटर एंटर करना पड़ेगा क्या? Do I need to enter a new EL? Please tell me yes, no और इट डिपेंड्स। आपका इसके बारे में क्या ख्याल है बताओ चैट बॉक्स पे, बताओ। हर्ष कहता है सर इट डिपेंड्स, दीपा कहती है इट डिपेंड्स, वृंदा खुशी सब कहते हैं सर इट डिपेंड्स, कुछ ने कहा yes. The answer is yes तो नहीं है भाई, यस तो नहीं है, जरूरी नहीं है कि आपको हर बार एक नया एंगेजमेंट लेटर एंटर करना पड़ेगा, और नो भी नहीं है। मैं बताऊं ना थोड़ा सा ना आपको हिपोक्रेटिक, हिपोक्रेटिक कहते हैं उसको, कौन सा वर्ड होता है, जो भी है, आपको इट डिपेंड्स वाला रहना पड़ेगा, ठीक है सर। इट डिपेंड्स यानी आपने बोलना है कि अगर चीजें चेंज हो गई, अगर चीजें चेंज हो गई तो भी हम एंगेजमेंट लेटर चेंज करेंगे, तो ही हम एंगेजमेंट लेटर चेंज करेंगे। तो ये देखो क्या कहता है, <coughs> कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो कहते हैं कि आपको अपनी audit एंगेजमेंट टर्म्स को रिवाइज करना चाहिए। मैंने कहा कब? यहां पे पांच बातें लिखी हैं, अगर इन पांच बातों में चेंज आएगा तो आप अपने एंगेजमेंट लेटर को चेंज कर देना। सबसे पहली बात क्या है? डिप्लोमेटिक। हाँ डिप्लोमेटिक। सबसे पहली चीज है ऑब्जेक्टिव एंड स्कोप। अगर आपको लगता है एंटिटी मिसअंडरस्टैंड कर रही है objective and scope, if you feel the entity is misunderstanding the objective and scope, तो सर क्या करें? मैंने कहा सिंपल सी बात है, चेंज कर दो। If you feel there is a misunderstanding related to objective and scope, उनको वापस रिमाइंड करा दो। और मैं आपको बोलूं ना, सिर्फ audit नहीं, लाइफ में भी अगर आपको लगता है ना सामने वाली पार्टी और आपके बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है, अगर आपको लगता है मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है ना, तो कम्युनिकेट कर लेना चाहिए।
वापस रिवाइज करा देना चाहिए कि भाई हाँ ऐसा ऐसा था हमारे बीच में। तो ये आपने बात ध्यान रखनी है, whenever you feel the entity is misunderstanding the objective and scope, आप बता दो, या ऑब्जेक्टिव एंड स्कोप छोड़ दो बाकी चारों चीजें रिवाइज हो गई, ऑब्जेक्टिव एंड स्कोप छोड़ दो बाकी चारों चीजें रिवाइज हो गई, यानी revised terms of audit engagement, तो भी आप ये करोगे। तो ये दो पॉइंट्स तो किससे रिलेटेड हो गए, आपके एंगेजमेंट लेटर से रिलेटेड हो गए। सर बाकी तीन पॉइंट्स क्या कहते हैं, इधर से समझना। ये कहता है एंटिटी का धंधा चेंज हो गया, ये कहता है एंटिटी का धंधा चेंज हो गया या धंधा चलाने वाले चेंज हो गए। मुझे बताओ धंधा चलाने वाले कौन है? सर धंधा चलाने वाली मैनेजमेंट है, धंधा चलाने वाली मैनेजमेंट है। अब एक बात बताना, मैनेजमेंट में भी लोग तो आ जा सकते हैं, मैनेजमेंट में भी लोग आ जा सकते हैं, कौन सी मैनेजमेंट से फर्क पड़ेगा? क्या ऐसा रहेगा कि कोई छोटा एम्प्लॉय चला गया और छोट, कोई एम्प्लॉय वापस आ गया तो हम बार-बार एंगेजमेंट लेटर चेंज करते रहे? नहीं सर, यहां सिर्फ मैनेजमेंट नहीं, सीनियर मैनेजमेंट चेंज होनी चाहिए। सिर्फ मैनेजमेंट नहीं, सीनियर मैनेजमेंट चेंज होनी चाहिए। और सर धंधा चलाने वाले ही नहीं, जिन लोगों ने धंधे में पैसा लगाया है यानी ओनर्स, जिन लोगों ने धंधे में पैसा लगाया यानी ओनर्स, वो भी चेंज हो गए हैं। अब ओनर का क्या मतलब है? मैंने आज रिलायंस के शेयर खरीद लिए, मैंने आज रिलायंस का शेयर खरीद लिया, मैंने पांच शेयर खरीदे रिलायंस के, कल रिलायंस का शेयर बढ़ गया तो मैंने रिलायंस के शेयर बेच दिए, तो क्या रिलायंस की ओनरशिप चेंज हो गई क्या? जब मैंने शेयर खरीद के बेचे तो क्या रिलायंस की ओनरशिप चेंज हो गई? सर कैसी फालतू बातें कर रहे हो, यहां सिर्फ ओनरशिप से फर्क नहीं पड़ता, सिग्निफिकेंट ओनरशिप से फर्क पड़ता है। सिग्निफिकेंट ओनरशिप चेंज होनी चाहिए तो जाके आप ये काम करोगे। अब ये चीज सिग्निफिकेंट है या नहीं, अब ये चीज सिग्निफिकेंट है या नहीं, it is a matter of your professional judgement. ये फिर आपकी प्रोफेशनल जजमेंट से फर्क पड़ेगा। तो याद रखना सर क्या क्या होना चाहिए। एक तो धंधा बदल जाए, यहां पे भी इंपैक्ट सिग्निफिकेंट होना चाहिए, यहां पे भी इंपैक्ट सिग्निफिकेंट होना चाहिए, plus change in the senior management या फिर सिग्निफिकेंट चेंज इन ओनरशिप। तो ये तीन पॉइंट भी बड़े सिंपल हैं सर। क्या, या तो धंधा चेंज हो गया, significant change in the nature और साइज ऑफ द बिजनेस, या धंधा चलाने वाली मैनेजमेंट चेंज हो गई, recent change in the senior management, and last point is significant change in ownership. क्या पांचों बातें समझ आ गई? क्या पांचों बातें दिमाग में बैठ गई? हाँ सर, बड़ी आसान है। पहले दो बातें थी ऑब्जेक्टिव एंड स्कोप को लेके मिसअंडरस्टैंडिंग है, बाकी टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट चेंज हो गए। या फिर तीन पॉइंट्स क्या है, धंधा चेंज हो गया, धंधा चलाने वाले चेंज हो गए, धंधे के ओनर चेंज हो गए। बोलो मेरे साथ, धंधा चेंज हो गया, धंधा चलाने वाले चेंज हो गए, धंधे के ओनर चेंज हो गए, यानी significant change in the business. च-, चलाने वाले कौन है? Senior management, change in the senior management, recent change in the senior management, and last point is significant change in the ownership. क्या ये तीनों बातें क्लियर हैं? हाँ सर। एंड लास्ट की तीन बातें किसको लेके बात करती हैं? लास्ट की तीन बातें किसको लेके बात करती हैं? बेसिक बातें हैं। फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसके हिसाब से बनते हैं? एफआरएफ। ओ, ऑडिटर का काम क्या है? रिपोर्टिंग। ये सब किसके हिसाब से हो रहा है? लॉज और रेगुलेशन के हिसाब से।
तो तीन चीजें जो आपके audit को गवर्न करती हैं, financial statement as per FRF, audit report करता है, एंड ये सब कैसे होता है, लॉज एंड रेगुलेशन। अगर इनमें भी चेंज हो जाए तो फिर आप ये करोगे। और मैं आपको एक बात बोलूं ना, ये जो फैक्टर्स है ना, ये बहुत ईजी है, ये फैक्टर्स हैं जो ये बहुत ईजी है। जैसे किसी बच्चे ने बोला सर कारों की रिक्वायरमेंट आ गई तो क्या हमको ये एंगेजमेंट लेटर रिवाइज करना पड़ेगा? हाँ करना पड़ेगा। अगर कारों की रिक्वायरमेंट आ जाती है, की audit मैटर की रिक्वायरमेंट आ जाती है, या कोई और एडिशनल रिक्वायरमेंट आ जाती है रिपोर्ट करने की, तो करना पड़ेगा। ऐसे ही अगर एफआरएफ चेंज हो जाता है, सपोज कोई एंटिटी एएस पे काम कर रही थी, अब वो एएस से इंड एएस पे आ गई है, तो उसको भी चेंज करना पड़ेगा। तो आप इसमें से बस पांच बातें ध्यान रख लो, मुझे लगता है काफी है। बस पांच पॉइंट भी अगर आप ध्यान रख लेते हो तो मुझे लगता है काफी है, उसके अलावा कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो quickly take one minute, just recall five points in the same flow as we discussed. Your time starts now. शुरू हो जाओ। Last 30 seconds. Very good Aman, very good Hiral, keep going. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सर अब बस दो छोटे छोटे टॉपिक रह गए हैं, दो छोटे छोटे टॉपिक रह गए हैं। इधर देखो, इधर देखो, दो केस लूंगा, ध्यान से समझना। केस नंबर वन, अभी कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, बोर्ड पे फोकस करना। केस नंबर टू, आपका जो क्लाइंट है वो सर क्या है, वो एक फर्म है, ठीक है, वो एक फर्म है। क्या फर्म के लिए audit कराना नेसेसरी है? क्या फर्म के लिए audit जरूरी है? जल्दी से बता दो मुझे। Is the audit necessary और not? The answer is no sir, audit necessary नहीं है, audit नेसेसरी नहीं है। तो ये जो क्लाइंट है ये audit क्यों करवा रहा था सर? इसको ना बैंक लोन लेना था। What was the reason for audit? Sir reason for audit was very simple, इसको बैंक लोन लेना था। मैंने कहा ठीक है, इसने बैंक लोन के लिए कर लिया होगा audit, ठीक है सर। अब ये जो बैंक है, अब ये जो बैंक है ये कहता है कि आपके पास ऑप्शन है। बैंक ने फर्म को दे दिया ऑप्शन कि चाहो तो आप audit करा लो, चाहो तो आप रिव्यू करा लो, हमको कोई दिक्कत नहीं है। बैंक कहता है अगर आपको लोन लेना है, अगर आपको लोन लेना है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप भले ही अपने फाइनेंशियल्स का audit करा के ले आओ या रिव्यू करा के ले आओ, हमको कोई दिक्कत नहीं है। सर audit और रिव्यू में क्या फर्क होता है, ध्यान से समझना। इसमें होती है रीजनेबल अश्योरेंस, इसमें होती है लिमिटेड अश्योरेंस। ओ, नाम से ही पता चल रहा है कि यहां पे मेहनत ज्यादा है, यहां पे मेहनत कम है, यहां पे मेहनत ज्यादा है, यहां पे मेहनत कम है। तो आपका जो क्लाइंट है ना, उसने आपको अप्रोच किया, ठीक है सर, क्लाइंट ने ऑडिटर को अप्रोच किया और बोला audit छोड़ दो, audit छोड़ दो, आप रिव्यू करके दे दो, audit छोड़ दो, आप रिव्यू करके दे दो। और जब आपने क्लाइंट से पूछा ऐसा क्यों, जब आपने क्लाइंट से पूछा ऐसा क्यों, आपको अप्रोच करके कहता है audit गया भाड़ में, आप रिव्यू करके दे दो। तो उसने कहा सर बैंक ने ना हमको ऑप्शन दे दिया कि आप audit की जगह रिव्यू भी करा के दोगे ना तो भी हम लोन दे देंगे, तो भी हम लोन दे देंगे। सारे बच्चे बताओ क्या यहां पे रीजनेबल जस्टिफिकेशन है, क्या यहां पे रीजनेबल जस्टिफिकेशन है या नहीं? Please give me the answer yes और no. Is there a valid reason for the change in engagement? बता दो जल्दी से। ईएल की फुल फॉर्म होती है engagement letter. Just give me the right answer, yes और नो। कीर्ति कहती है यस, मायूष कहता है यस, बाकी सब कह रहे हैं नो। जितने भी नो वाले हैं भाई, किस खुशी में तुमने नो लिखा मुझे बता दो, किस खुशी में तुमने नो लिखा मुझे बता दो, क्या दिक्कत है भाई? मेरे को audit मन से नहीं कराना था, बैंक ने लोन के लिए कहा था। अब बैंक जब ऑप्शन दे रहा है audit की जगह मैं रिव्यू करा सकता हूं तो मैं रिव्यू कराऊंगा ना, मैं क्यों झंझट पालूं?
तुम लोग सोचते हो क्या बोलने से पहले? हाँ सर, अब सबने यस यस बोल दिया, अब सबने यस यस बोल दिया। तो रीजनेबल जस्टिफिकेशन है, रीजनेबल जस्टिफिकेशन है। अगर रीजनेबल जस्टिफिकेशन है तो क्या करें सर? अब आपको न्यू एंगेजमेंट लेटर बनाना पड़ेगा। अब आपको न्यू एंगेजमेंट लेटर बनाना पड़ेगा। किसके लिए? अब आप रिव्यू के लिए न्यू एंगेजमेंट लेटर बनाओगे। क्या ये बेसिक बात समझ आती है? हाँ सर। तो सिंपल सी बात है, अगर आपका क्लाइंट आपको एक वैलिड रीजन दे देता है, अगर वो आपको रीजनेबल जस्टिफिकेशन दे देता है एक एंगेजमेंट से दूसरी एंगेजमेंट पे जाने के लिए, तो आप एक नया एंगेजमेंट लेटर बनाओगे। क्लियर है? क्लियर है सर। अब सारे के सारे बच्चे आ जाओ केस नंबर टू। आप audit कर रहे थे, ठीक है सर, audit करते करते आपको मटेरियल मिसस्टेटमेंट मिल गई। audit करते करते आपको मटेरियल मिसस्टेटमेंट मिल गई, तो आपका क्लाइंट कहता है audit मत करो। आपका क्लाइंट कहता है audit मत करो, आप रिव्यू कर दो, आप रिव्यू कर दो और इस मटेरियल मिसस्टेटमेंट को अब आप इग्नोर कर दो, और इस मटेरियल मिसस्टेटमेंट को आप इग्नोर कर दो। शातिरता समझना क्लाइंट की, audit कर रहे थे, मटेरियल मिसस्टेटमेंट मिल गई, क्लाइंट आता है और क्या कहता है, audit मत करो, आप मुझे रिव्यू करके दे दो। अब बताओ क्या यहां पे आरजे प्रेजेंट है, क्या यहां पे रीजनेबल जस्टिफिकेशन है या नहीं, जल्दी से बता दो। Is there a reasonable justification of moving to a review engagement? Bashir साहब कहते हैं नहीं सर, कोई नीड नहीं है। और बाकी बच्चे बताएं, सबने एकदम सही जवाब दिया। Vinisha, Naman, Khushi, all of you gave the right answer. The answer is no. यहां रीजनेबल जस्टिफिकेशन नहीं है, यहां रीजनेबल जस्टिफिकेशन नहीं है। अब एक बात बताओ, सपोज आपको क्लाइंट अब कंटिन्यू नहीं करने देता, आपको क्लाइंट अब कंटिन्यू नहीं करने दे रहा, आप audit तो एक्सेप्ट कर चुके हो, आप audit तो एक्सेप्ट कर चुके हो, बट क्लाइंट आपको कंटिन्यू नहीं करके दे रहा, तो आप क्या करोगे सर? ऐसे केस में हम भी अपनी इज्जत के वो हैं वाकिफ, हमको भी अपनी इज्जत प्यारी है, हम भी रुकना नहीं चाहते। जब तुमको हमसे audit नहीं करवाना था तो लाए क्यों, और अब ले आए हो और कंटिन्यू नहीं करना देना चाह रहे ना, तो हम भी यहां रुकना नहीं चाहते, हमको भी इस क्लाइंट पे रुकने का कोई मन नहीं है, हम भी विड्रॉ कर जाएंगे, हम भी विड्रॉ कर जाएंगे, हम भी एक क्लाइंट पे रुकना नहीं चाहते, हम एक दिन क्या, हम एक मिनट नहीं रुकना चाहते, हम विड्रॉ करेंगे। और सिर्फ विड्रॉ नहीं करेंगे, चिल्ला चिल्ला के जाएंगे। हम यहां पे चिल्ला चिल्ला के जाएंगे। सर चिल्ला चिल्ला के किसको बताएंगे? मैनेजमेंट के ऊपर कौन बैठा है? टीसीडब्ल्यूजी। मैनेजमेंट के ऊपर कौन बैठा है? टीसीडब्ल्यूजी, उसको बताएंगे। जो हमको यहां पे लेके आए ओनर्स, उनको बताएंगे। ओ my God sir, सबके आगे इनकी बैंड बजाएंगे, छोड़ेंगे नहीं इनको।
सबका बदला लेगा तेरा फैजल। टीसीडब्ल्यूजी, ओनर्स, अभी तो इनको डंडे भी पड़ने चाहिए। सर डंडे पड़ेगा, मारेगा कौन? रेगुलेटर। रेगुलेटर से इनको डंडे भी पड़वाएंगे। तो तीन लोगों को बता के जाना, एक तो जो इनके ऊपर बैठा है टीसीडब्ल्यूजी, हम जा रहे हैं, ओनर तुम हमको लाए थे, कैसी घटिया मैनेजमेंट है, हमको यहां रुकना नहीं है, प्लस जो रेगुलेटर है जो इनको डंडे मारेगा उसको भी बता के जाना। तो ये तीन लोगों को चिल्ला चिल्ला के जाना, वरना तो कोई फायदा नहीं है तुम्हारा, वरना तो तुम फिर एकदम फीके ऑडिटर हो, तुम्हारे अंदर दम नहीं है अगर बिना चिल्लाए गए तो। क्या ये बात समझ आती है, नहीं आती है? हाँ सर, लास्ट बार ये कॉन्सेप्ट रिवाइज करा रहा हूं, ध्यान से समझना। ये ऐसा कॉन्सेप्ट है 90% सीए जनता को पता ही नहीं है, पता नहीं क्या ऊपर ऊपर से पढ़ के चली जाती है। तो make sure you are understanding it properly, ठीक है। सबसे पहला सर क्या हुआ, मैंने कहा audit एक्सेप्ट कर लिया, audit एक्सेप्ट कर लिया, क्लाइंट कहता है रिव्यू पे आ जाओ। मैंने कहा क्यों आ जाए, क्यों आ जाए रिव्यू पे? वो कहता है यार आपसे ना मैं audit करा रहा था क्योंकि बैंक लोन लेना था। अब बैंक कहता है audit या रिव्यू कुछ भी करा लो, तो हम आपसे रिव्यू कराना चाहते हैं, हम भी कहते हैं ठीक है, हम भी कहते हैं ठीक है, हमारा भी काम कम लगेगा, तो हम रिव्यू पे आ गए। अब अगर आप रिव्यू पे आ जाते हो तो एक नया एंगेजमेंट लेटर ले लो, तो आप एक नया एंगेजमेंट लेटर ले लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है सर। बट अगर आपको लगता है ये बेवकूफ बना रहा है, ये तो फालतू के रीजन दे रहा है, कोई रीजन वीजन नहीं है, नो रीजनेबल जस्टिफिकेशन, तो सर क्या करें? तो आपने बस इतनी सी बात समझनी है कि आप audit पे ही रहोगे। और अगर वो audit कंटिन्यू नहीं करने दे रहा, वो आपको कंटिन्यू नहीं करने दे रहा, तो विड्रॉ करके जाना और चिल्ला चिल्ला के सबको जाना। जल्दी से किताब पे आओ, देखो क्या लिखा है। Let's see what is given in the notes. सारे बच्चे इधर देखो, acceptance of a change in the terms of engagement. Auditor shall not agree to a change in the terms of engagement जहां पे रीजनेबल जस्टिफिकेशन नहीं है, जहां पे रीजनेबल जस्टिफिकेशन नहीं है, if prior to completing the audit, यानी audit कंप्लीट करने से पहले ऑडिटर को रिक्वेस्ट करता है, सर कौन? क्लाइंट रिक्वेस्ट करता है, auditor is requested to change to an engagement which conveys lower level of assurance. ये लोअर लेवल ऑफ अश्योरेंस का शुभम सर ने क्या एग्जाम्पल दिया था? सर शुभम सर ने इसका एग्जाम्पल दिया था रिव्यू एंगेजमेंट। अगर आपको audit से रिव्यू पे मूव किया जा रहा है तो आप देखो इसमें रीजनेबल जस्टिफिकेशन है क्या। अगर आपने टर्म्स चेंज कर दी तो आपने एग्री और रिकॉर्ड करनी है new terms of engagement in a new engagement letter और any other written agreement. But अगर आप एग्री नहीं कर पा रहे एज अ ऑडिटर, अगर आप एग्री नहीं कर पा रहे प्लस मैनेजमेंट कंटिन्यू भी नहीं करने दे रहा, मैनेजमेंट कहीं ना कहीं कंटिन्यू भी नहीं करने दे रहा, तो हम भी नहीं रुकना चाहते, हम भी नहीं रुकना चाहते, हम भी विड्रॉ करके चले जाएंगे if it is possible under the law regulation. Plus चिल्ला चिल्ला के जाएंगे, देखेंगे क्या हमारी ऑब्लिगेशन है टू रिपोर्ट। सर रिपोर्ट किसको? इसके ऊपर कौन बैठा है? टीसीडब्ल्यूजी। कौन आपको लेके आया था? Owners and the regulators. Please tell me, is this part now crystal clear to all of you?
जल्दी से बता दो भाई साहब, एक्साइटमेंट के साथ बता दो, क्या ये बेसिक सी बात आपको समझ में आती है क्या? वरना तो थ्योरी है, वरना तो थ्योरी है, तमीज से समझो तो पूरा प्रैक्टिकल है। मजा आ गया मामू, क्या बात है सर, वंस मोर, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। अब सब बच्चों के चेहरे पे मुस्कान, अब सब बच्चों के चेहरे पे मुस्कान। मैंने कहा मुस्कान किस चीज की, ये मुस्कान किस चीज की? Last topic of the day, last topic of the day. Ready हो जाओ, मजा आने वाला है। अब सर क्या होगा, आ जाओ मेरे साथ फुल एनर्जी के साथ। देखो जो एनर्जी क्लास के स्टार्टिंग में रहती है ना, वही अगर हम एंड में मेंटेन करें तो फिर अपने अंदर स्टेमिना है, फिर हम धूम मचा सकते हैं। आ जाओ मेरे साथ, एक टॉपिक और पढ़ाऊंगा, मजा आएगा। देखो क्या कहता है सर, आपने कहा था हमें जो एफआरएफ लेना है ना, बहुत ही एंटीक टॉपिक है। अगेन ये जो टॉपिक है, तुम अगर आज कर गए ना, तुमको फील आ जाएगी, तुमको लगेगा यार क्या मस्त चीज पढ़ी हमने। ये क्या कहता है ना, ये एफआरएफ जो आपने लेना है वो कैसे लेना है, as per the law regulation. Oh, law regulation के हिसाब से हमको एफआरएफ लेना है। बट हमारा जो ऑडिटर है ना, इसको ये एफआरएफ पसंद ही नहीं है। ये कहता है जो FRF as per law regulation है वो ऑडिटर को पसंद ही नहीं है। ऑडिटर जो है ना हमारा ऑडिटर, कैसा बनाऊं मैं ऑडिटर, ऐसे बनाते चलो। जो हमारा ऑडिटर है ये बड़ा सैड है, ये इस एफआरएफ से खुश नहीं है। सर क्यों खुश नहीं है? ये कहता है this FRF is unacceptable to the auditor. Oh, unacceptable to the auditor. Sir unacceptable क्यों है? क्योंकि इसमें ना इसको लगता है कुछ कमी है, he feels something is missing. वो जो स्पार्क होती है ना, spark, that spark is missing. तो ऑडिटर चाहता है कि इसमें मैनेजमेंट कुछ एडिशनल चीजें करे। ऑडिटर चाहता है मैनेजमेंट इसमें कुछ एडिशनल चीजें करे। तो सर ऑडिटर खुश कैसे होगा? मैंने कहा बड़ा सिंपल है, अगर आपको ऑडिटर को खुश करना है, अगर आपको ऑडिटर को खुश करना है तो आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एडिशनल, मैं थोड़ा डिफरेंट पेन यूज करता हूं, तो आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कुछ एडिशनल डिस्क्लोजर्स देने पड़ेंगे। तो आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कुछ एडिशनल डिस्क्लोजर्स देने पड़ेंगे, तो फिर आपका ऑडिटर खुश हो जाएगा। ठीक है सर, अब एक बात बताना, अगर ऑडिटर ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एडिशनल डिस्क्लोजर्स डलवाए, क्या ये चाहेगा कि जो यूजर है, जो यूजर ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, हाँ, जो यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, ये इनका अटेंशन ड्रॉ करे, ये कहीं ना कहीं इनका अटेंशन ड्रॉ करे इन डिस्क्लोजर पे। हाँ सर, अटेंशन ड्रॉ करने के लिए कौन सा पैरा डालेगा बता दो जरा। ये अपनी audit रिपोर्ट में अटेंशन ड्रॉ करने के लिए कौन सा पैरा डालेगा, सारे बच्चे बता दो। Which para is added to draw the attention to the matters disclosed in financial statement? Please बता दीजिए, मजा आ जाएगा मुझे। सबने एकदम सही बताया। जिया, टीना, संपत, राघव, यशस्वी, हरिता, एकदम सही जवाब sir. Emphasis of matter para, emphasis of matter para, EOM para डाला जाएगा। एम्फेसिस मतलब हम इस मैटर को एम्फेसाइज कर रहे हैं, हम इस मैटर को एम्फेसाइज कर रहे हैं, एम्फेसिस ऑफ मैटर पैरा डालेंगे। बस इतनी सी बात आपने समझनी है, बस इतनी सी बात आपने समझनी है। कॉन्सेप्ट हो गया, कॉन्सेप्ट हो गया। सर क्या कॉन्सेप्ट था? एक एफआरएफ लॉ रेगुलेशन के हिसाब से है, बट ऑडिटर को पसंद ही नहीं है। It is unacceptable to the auditor. क्यों? क्योंकि इसमें कोई कमी है, तो कमी को पूरा कर दो। तो जो सैड ऑडिटर है वो खुश हो जाएगा। तो जैसे ही आपने कमी को पूरा किया, एडिशनल डिस्क्लोजर डाल के, ऑडिटर चाहता है लोगों को भी पता लगे, ऑडिटर चाहता है लोगों को भी पता चले, तो वो उनका अटेंशन ड्रॉ करना चाहता है, और अटेंशन एक ही पैरा से ड्रॉ होता है, that is your EOM para. तो इसमें एक पैरा डालेगा जिसका नाम है emphasis of matter para, and your concept is done done done, and your concept is done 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 done. आ जाओ एक बार किताब में देखते हैं क्या लिखा है। If the auditor has determined, प्रेम पूर्वक तरीके से पढ़ना मजा आ जाएगा। एक एफआरएफ है जो प्रिस्क्राइब किया लॉ रेगुलेशन ने, but it is unacceptable. Sir unacceptable क्यों? क्योंकि ऑडिटर को नहीं लगता सही है। तो auditor shall accept the audit, auditor shall accept the audit only and only, only and only जब कंडीशंस प्रेजेंट है। सर क्या क्या कंडीशन? आपने कहा था मैनेजमेंट एडिशनल डिस्क्लोजर डालेगी, हाँ, तो मैनेजमेंट ने एग्री किया है, management has agreed to provide additional disclosure. Plus आपने अपनी टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट में लिखा है क्या कि आप ईओएम पैरा डालोगे, आप कहीं ना कहीं इन्हीं एडिशनल डिस्क्लोजर पे ईओएम पैरा डालोगे to draw the users attention as per S A 706। Last में एक चीज और, लास्ट में एक चीज और सर, क्या do you think the auditor will be fully satisfied?
Do you think the auditor will be fully satisfied या उसको मतलब सेटिस्फैक्शन थोड़ी कम ही रहेगी? सर सेटिस्फैक्शन थोड़ी कम ही रहेगी। तो ऑडिटर कहेगा मैं कोई ट्रू एंड फेयर वाली बातें नहीं लिखूंगा, मैं अपनी audit रिपोर्ट में कोई ट्रू एंड फेयर वाली बातें नहीं लिखूंगा। यहां पे एक फील रखना that the auditor is not fully satisfied. जो हमारा ऑडिटर है ये फुली सेटिस्फाइड नहीं है सर, क्योंकि फुली सेटिस्फाइड नहीं है तो ये कहता है unless required by the law regulation, ठीक है, unless required by law regulation to express the auditor's opinion by using the phrases present fairly or give a true and fair view, auditor's opinion will not include such phrases. Auditor कहीं ना कहीं ये true and fair और present fairly वाले phrases avoid करेगा unless law regulation कहता है डालने के लिए। तो बस आपने ये तीन बातें ध्यान रखनी, जल्दी से बताओ क्या। सर एक लॉ रेगुलेशन ने एफआरएफ बोला है, हम ऐसी एंगेजमेंट तभी एक्सेप्ट करेंगे जब हमको लगता है वो कमी पूरी हो रही है। कमी कैसे पूरी होगी? एडिशनल डिस्क्लोजर से। एडिशनल डिस्क्लोजर पे अटेंशन ड्रॉ करने के लिए कौन सा पैरा आता है? ईओएम पैरा आता है। But do you think the auditor is fully satisfied? No sir. तो auditor true and fair, fair presentation, यानी जहां जहां फेयर फेयर वर्ड आ रहा है ना, ये सब अवॉइड करके चलेगा अनलेस लॉ रेगुलेशन कहता है। अनलेस लॉ रेगुलेशन कहता है हम ये फेयरनेस वाली बातें अवॉइड करके चलेंगे। क्या ये बात आपको समझ आती है? हाँ सर। अब ये आखिरी में दो पॉइंट क्या दे रखे हैं, ये कहता है कि अगर ऊपर वाली कंडीशंस प्रेजेंट नहीं है, ऊपर वाली कंडीशंस प्रेजेंट नहीं है और ऑडिटर लॉ रेगुलेशन के हिसाब से audit एक्सेप्ट करना ही है, तो वो क्या करेगा, वो इसका इंपैक्ट देखेगा on the nature of financial statement and फिर इस मैटर पे भी टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट में बात लिख के चलेगा। सर इंपैक्ट का क्या मतलब है? इंपैक्ट का मतलब है, आप मुझे बता सकते हो क्या इंपैक्ट की बात हो रही है, बताना जरा। सौम्या कह रही है कि सर इसमें एम्फेसिस ऑफ मैटर क्यों आया, कैम क्यों नहीं आया? क्योंकि ना आपने कैम पढ़ा नहीं है। ये सवाल तभी आता है जब हमने कैम ठीक से नहीं पढ़ा होता। Don't worry, CA final level पे मैं आपको कैम तमीज से पढ़ाऊंगा तो आपको चीजें तमीज से समझ आ जाएंगी। Don't worry about it. अभी ये मान के चलो it is because of the lack of knowledge you are asking this doubt. Don't worry about it, we'll discuss in detail, ठीक है, प्रॉमिस। अभी तो पार्टी शुरू हुई है यार, थोड़े थोड़े टाइम में समझ आ जाएगा, don't worry. Effect of misleading nature का क्या मतलब है कि डिस्क्लोजर तो डाल ही नहीं रहे, ईओएम पैरा आ ही नहीं रहा, तो इसका इफेक्ट का क्या मतलब है? कई बच्चों ने पूछा है कैम क्यों नहीं आएगा सर। कोई बात नहीं, बताएंगे, कैम के बारे में बताएंगे आपको आराम से। यूजर का डिसीजन ना, effect, effect, effect of this thing on the auditor report. Effect का कौन सा इफेक्ट देख रहे हैं हम?
Materiality, pervasiveness, very very good, बिल्कुल सही जवाब है। क्लैपिंग सर, क्लैपिंग होनी चाहिए, बहुत बढ़िया। इफेक्ट ऑफ मिसलीडिंग का मतलब है क्या इसका इफेक्ट मटेरियल तो नहीं? ओ, और अगर मटेरियल है तो क्या इसका इंपैक्ट परवेसिव तो नहीं? कहीं ये पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट को तो इंपैक्ट नहीं कर रहा। तो आपने इसका इंपैक्ट देखना है मटेरियलिटी और परवेसिवनेस को देख के, so that you can frame a proper opinion, ताकि आप इस पे एक प्रॉपर ओपिनियन बना सको। इतनी सी बात बस आपने समझ के चलनी है, एंड इसी बात को आप अपनी टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट में लिखवा लोगे, इसी बात को आप अपने टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट में लिखवा लोगे। बस इतनी सी बात समझ के चलो। यहां हमारा ऐसे 210 डन डना डन डन, यहां हमारा ऐसे 210 डन डना डन डन। प्लस मैं एक बात और बोलूं सर, क्या यही वाली चीज, यही जो लास्ट टॉपिक मैंने पढ़ाया, ये वापस ऐसे 706 में आएगा, यही वापस ऐसे 706 में आएगा, एम्फेसिस ऑफ मैटर पैरा में आएगा, जहां मैं बोलूंगा ये बात मैंने आपको 210 में पढ़ाई थी एंड वापस हम इस चीज को रिवाइज करेंगे। ठीक है बॉस, जल्दी से बताओ क्या ये वाली फोटो सबको क्लियर है या नहीं है? बस इतनी सी बात बता दो, क्योंकि अगर ये फोटो क्लियर है then the concept is clear. Awesome, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब मैं आपको क्वेश्चन बैंक से कुछ क्वेश्चंस मार्क करा रहा हूं और आज आपको लिखने का भी होमवर्क मिलेगा, क्वेश्चन ऑफ द डे भी मिलेगा। कल पहली क्लास थी, मैंने तुमको छोड़ दिया, पहली क्लास में मैंने तुमको माफी दे दी, बट आज तुमको लिख के आना पड़ेगा। सर ऐसे 210 में हमारे पास सिर्फ 3 ही क्वेश्चंस हैं। Question number 1, question number 2, question number 3। एकदम सीधे सीधे प्यारे प्यारे क्वेश्चन है। Sir question of the day क्या है? Question number 2, mister Ram Kapoor is the question of the day. अब sir question of the day का कैसे सबमिशन करना होता है मैं तुमको समझा देता हूं। Question of the day you will be sending to me, this is your responsibility. क्या होता था ना, क्लास में तो टीचर अगले दिन आके होमवर्क चेक कर लेता था, ऑनलाइन में कैसे करें? तो अगर आप वो अकाउंटेबिलिटी मेंटेन करना चाहते हो कि भाई जो एक क्वेश्चन सर दे रहे हैं, देखो एक क्वेश्चन रोज का हम लिख सकते हैं, इतनी रिटर्न प्रैक्टिस हम कर सकते हैं अपने कॉन्फिडेंस के लिए। तो ये क्वेश्चन ऑफ द डे जो आपके पास Telegram का मेरा डाउट सपोर्ट नंबर है ना, जो मैंने आपको फर्स्ट सेशन में बताया था डे 0, हाँ एट डैश डैश डैश, उसी पे आपने मुझे अपना question of the day submit करना है एवरी इवनिंग, सो दैट वो अकाउंटेबिलिटी बनी रहे एंड एकदम प्रेम पूर्वक तरीके से आप आगे बढ़ते रहे। खुशी कह रही है सर आज तो 3 घंटे का पता ही नहीं लगा। मैं बताऊं ना तुमको कभी नहीं पता लगने दूंगा। We will make sure we are making this experience as smooth as possible. And वो कब होगा? जब सर आप सुबह सुबह एकदम एनर्जी के साथ आएंगे, एकदम बढ़िया मूड के साथ आएंगे एंड ट्रस्ट मी सब बढ़िया हो जाएगा। सो मित्रों, यूं ही खुशी खुशी मन लगाकर पढ़ते रहें, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। Have an awesome day ahead. हमें राही audit के फिर मिलेंगे चलते चलते। Take care all. Starting के जो क्वेश्चन बैंक है वो मैंने आपके गूगल ड्राइव पे डाल दिए हैं, देख सकते हो, ठीक है।